अस्सलामुअलैकुम, welcome to cooking with Benazir. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं बेनज़ीर हूँ और अगर आप सिंपल और आसान recipes ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारी recipes इंशाअल्लाह बहुत पसंद आने वाली है। आज हम लाए हैं आपके लिए Crispy Chicken Keeme के pakore और Crispy Chicken lollipop। चलिए लॉलीपॉप्स को सबसे पहले मैरिनेट करते हैं।
Cooking with benazir, सिर्फ जायका नहीं जज्बात भी।
आज हम बनाएंगे Crispy Chicken lollipop। इसके लिए हमने 500 ग्राम लॉलीपॉप ले लिए हैं। इस तरह से लॉलीपॉप आपको चिकन शॉप पर बनवा कर मिलते हैं। ये तकरीबन अगर आप गिन कर देखें तो 10 से 12 पीसेस हैं। लॉलीपॉप को पहले मैरिनेट कर लेते हैं। एक अंडे की सफ़ेदी, एग वाइट, एक टीस्पून सोया सॉस, लहसुन का पाउडर हाफ टी स्पून। आप ये जगह पर चाहें तो लहसुन का पेस्ट या अदरक लहसुन का पेस्ट एक टीस्पून यूज़ कर लें। मिक्स्ड हर्ब्स हाफ टी स्पून। ये इटालियन सीजनिंग है, आपको आसानी से मिल जाएगी मार्केट्स में। आप ओरिगेनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स, कुटी हुई लाल मिर्चें, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा नमक, सोया सॉस में नमक है, नमक ध्यान से डालें। मैदा दो टेबलस्पून, दो टेबलस्पून भरकर कॉर्नफ्लावर, एक tablespoon oil, regular oil use करेंगे क्रिस्पी बनाने के लिए। मिक्स करते रहेंगे और ज़रूरी लगे तो थोड़ा-थोड़ा पानी साथ में डालते रहेंगे हम। अच्छी तरह से हमने मिलाया। दो घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि ये अच्छी तरह से मैरिनेट हो। आपके पास ज़्यादा समय है तो ज़्यादा समय के लिए रखें, वरना दो घंटे के लिए रख दें।
जब तक हमारे लॉलीपॉप्स मैरिनेट होते हैं, हम Crispy Chicken ke keeme ke pakore का मिक्सचर तैयार कर लेते हैं ताकि हमारा वक्त बच जाए।
उसके लिए हमने चने की दाल ले ली है। ये चने की दाल हमने आधे कप से थोड़ी ज़्यादा ली, वज़न से देखें तो तकरीबन 120 ग्राम दाल होगी। दाल को हमने अच्छी तरह से धोकर भिगा दिया था तीन घंटे पहले। ये भीग करके तैयार हो गई है। हमने इसका पानी फेंक दिया है। हम इसे मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालेंगे। हमें इसे दरदरा सा पीसना है। कोशिश करें कि इसमें पीसते समय पानी ऐड ना करें। अगर ज़रूरी लगे तो थोड़ा ऐड करें, वरना नहीं। बस हमने एक से दो बार ही मिक्सर को चलाया और इसे मोटा-मोटा क्रश किया है।
इसे बिल्कुल बारीक ना कर दें, वरना हमारे पकोड़े क्रिस्प नहीं बनेंगे। एक मिक्सिंग बोल में हमने ग्राइंड की हुई दाल को डाल दिया है। हम इसमें चिकन का कीमा डालेंगे। ये हम 150 ग्राम यूज़ कर रहे हैं, जिसे हमने मैरिनेट कर लिया। हमने इसमें हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाला, थोड़ा सा नमक और एक टीस्पून लेमन जूस डाला और एक घंटे पहले मैरिनेट करके Keeme को तैयार कर लिया है। फ्रिज में रख दिया था हमने। इस तरह से ये रेसिपी स्टार्ट करने के पहले सबसे पहले Keeme को मैरिनेट करके रख दें एक घंटा पहले। हम इसमें एक अंडे की सफ़ेदी डालेंगे, एग वाइट। अगर आप अंडा नहीं खाते तो अंडा ना डालें, स्किप कर दें। वन थर्ड कप सूजी यानी कि सेमोलिना रवा, ये इसका सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। ये डालने से बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे हमारे चिकन कीमा पकौड़ा। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक प्याज बड़ी साइज़ का हमने इस तरह से लंबा लंबा स्लाइस कर लिया है प्याज को। बड़ी साइज़ का प्याज यूज़ किया है हमने, आप चाहें तो दो यूज़ कर लें छोटी साइज़ के। हरी प्याज के पत्ते दो से तीन टेबलस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च दो टीस्पून भरकर। आप तीखा कम खाते हैं तो कम डालें। हाफ टी स्पून ज़ीरा, काफ़ी सारा हरा धनिया डालेंगे बारीक कट करके। चॉप किया हुआ अदरक और लहसुन आप पेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे हमने थोड़ा पेस्ट हाफ टी स्पून के करीब मैरिनेशन में भी डाला था चिकन के, लेकिन अगर चॉप करके डालेंगे ये पॉइंट पे तो बहुत अच्छे पकोड़े बनेंगे। दो से तीन हरी मिर्ची बारीक कट करके, जितना तीखा आप खाते हैं वो हिसाब से एडजस्ट करें। एक टेबलस्पून भरकर मोटा कूटा धनिया, एक टीस्पून नमक। थोड़ा नमक हमने Keeme के मैरिनेशन में डाला था, तकरीबन एक चौथाई टीस्पून के करीब। अभी हम एक टीस्पून डाल रहे हैं। एक चुटकी से भी कम बेकिंग सोडा, यानी कि खाने का सोडा, मीठा सोडा, ये हम बिल्कुल कम डाल रहे हैं, जैसे आप देख सकते हैं। खाली पकौड़ों को थोड़ा लाइट करने के लिए डाल रहे हैं। अगर आपने ज़्यादा डाल दिया तो पकोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे और हम क्रिस्पी पकोड़े चाहते हैं। एक टेबलस्पून के करीब तेल भी डालेंगे, जिससे ये अच्छे क्रिस्पी बनेंगे। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिलाएंगे। पकोड़े के मिक्सचर को हमने अच्छी तरह से मिक्स किया, बिल्कुल भी इसमें पानी ऐड नहीं किया है। इस तरह का बैटर है। अगर आपका बैटर नरम हो गया है तो आप इसमें थोड़ी और सूजी मिला लें। सूजी मिलाने के बाद हमें इसे इस तरह से 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। तो इसमें अगर कोई और मॉइस्चर है तो वो भी एब्जॉर्ब हो जाएगा।
Keeme के pakore का मिक्सचर हमने तैयार कर लिया। जब तक ये थोड़ा वक्त आराम करता है हम lollipops को बनाते हैं, ठीक है ना।
दो घंटे तक अच्छी तरह से हमने चिकन को मैरिनेट किया। चिकन के पीसेस को हम ब्रेड क्रम्स में डस्ट कर लेंगे। ये पैंको ब्रेड क्रम्स हैं, आसानी से घर पर बन सकते हैं।
बनाकर इसे आप स्टोर करके रखें, एक साल तक भी ख़राब नहीं होते। हमने जो इंडो चाइनीज़ लॉलीपॉप की रेसिपी है उसे भी अपलोड किया है। ये अलग तरीके की लॉलीपॉप है, ये भी खाने में बहुत अच्छी लगती है। अच्छी तरह से हमें दबाते हुए इस पर ब्रेड क्रम्स को लगा लेना है। ये बिल्कुल तैयार है। इसी तरह हम सारे लॉलीपॉप्स को बनाकर रख देंगे। अगर आप स्टोर करना चाहते हैं तो इसी तरह इन्हें स्टोर करें एयर टाइट कंटेनर में बंद करके। ये इंशाल्लाह एक महीने तक ख़राब नहीं होंगे। हमने तेल को मीडियम गर्म किया है, ज़्यादा गर्म ना कर दें क्योंकि हमारे चिकन लॉलीपॉप्स कच्चे हैं। हम चाहते हैं कि ये लो फ्लेम पर अच्छी तरह से फ्राई हो जाएं, पक जाएं। हाई फ्लेम पर ये जल्दी से ब्राउन हो जाएंगे और अंदर कच्चे रह जाएंगे। तो फ्लेम को हमने मीडियम रखा है और तेल को मीडियम गर्म किया है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया। फ्लेम को हमने बिल्कुल लो टू मीडियम रखा और इन्हें छः से सात मिनट तक फ्राई किया। ये बहुत अच्छी तरह से गोल्डन हो गए हैं और अंदर से भी इंशाल्लाह पक ही गए होंगे क्योंकि हमने पेशेंस के साथ फ्राई किया है। हम इन्हें निकाल लेंगे।
Crispy chicken lollipops तो तैयार हो गए। तो देखा आपने कितना आसान है इन्हें बनाना और टेस्ट में भी आप कहेंगे वाह ये तो लाजवाब है। चलिए Crispy Chicken ke keeme ke pakore हमारा इंतज़ार कर रहे हैं।
दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं, हमारी recipes अच्छी लगती हैं, तो आप इसका इजहार कर सकते हैं एक लाइक के ज़रिए और हमें पूरा भरोसा है कि आप हमारे वीडियोस को ज़रूर लाइक करेंगे। तो आप लाइक का बटन दबाएं और हम यूं गए और यूं आए। ऑयल को हमने अच्छी तरह से गर्म किया और बाद में फ्लेम को लो कर दिया है। हम ये साइज़ के पकोड़े बनाएंगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे इन्हें फ्राई करने में क्योंकि इसमें चिकन का कीमा भी है और धीरे-धीरे जब ये फ्राई होंगे तो ये बहुत अच्छे क्रिस्पी तैयार होंगे। तो ध्यान रखें हाई फ्लेम पर फ्राई ना कर दें। डालते ही पकौड़ों को हमने चलाया नहीं, बस दो से तीन मिनट पहले अच्छी तरह से पकने देंगे हम। फ्लेम को ध्यान रखना है, लो टू मीडियम रखना है। हमें सात से आठ मिनट लग गए हैं। हमने धीरे-धीरे बहुत अच्छी तरह से पकौड़ों को फ्राई किया। माशाल्लाह बड़े ही क्रिस्प नज़र आ रहे हैं। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी। तो ज़रूर से हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत जल्द। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।